दोस्तों, अगर आप एंड्रॉइड यूजर है तो आज वाली इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ, जब भी आप अपने किसी फ्रेंड की, किसी रिलेटिव की कोई भी कॉन्टैक्ट नंबर सेव करने की कोशिश करते हैं, अगर आपके सामने could not save contact changes वाली प्रॉब्लम फेस होती है तो उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन आप किस तरह से कर सकते हैं, यही जानकारी आपके साथ इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देता हूँ वो प्रॉब्लम आपके सामने किस तरह से फेस होती है। जैसे ही आपको कोई फ्रेंड आपको अपना नंबर देता है और उसको आप सेव करने की कोशिश करते हैं, क्रिएट न्यू कॉन्टैक्ट पर जाते हैं और यहाँ पर उसका नाम डाल देते हैं। जैसे दोस्तों मैं यहाँ पर नाम डाल देता हूँ रमन पंचाल अहमदाबाद, और उसके बाद दोस्तों हो सकता है एक से दो बंदे हमारे फ़ोन के अंदर हो और इस बंदे को हम किस तरह से दोस्तों यहाँ पर याद रखेंगे तो उसके लिए हम कई बार इमोजी वगैरह का यूज कर देते हैं और नीचे हम रैंडमली कोई नंबर सेलेक्ट कर लेते हैं और इसको सेव करने की कोशिश करते हैं। तो इस तरह का एरर हमारे सामने आ जाता है, could not save contact changes. तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम किस तरह से करेंगे, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन को प्रेस करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो ज़्यादा समय नहीं गवाते हुए स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो छोटी होने वाली है तो कृपया एंड तक देखिएगा। आपको दोस्तों क्रिएट न्यू कॉन्टैक्ट पर जाना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने जैसे इस तरह का इंटरफेस आता है तो यहाँ पर मैं आपको बोलूँगा सेम इमोजी के साथ इस नाम को सेव करना है। तो सबसे पहले आपको सेव टू ऊपर जो सिम वन लिखा हुआ है इस पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर आपके फ़ोन के अंदर जितनी भी ईमेल आईडी लॉगिन हो रखी है वो सभी आपको देखने को मिल जाती है और नीचे आपको सिम टू भी देखने को मिल जाएगा। अगर दोस्तों सभी कॉन्टैक्ट आपके सिम वन के अंदर सेव है तो गाइज हो सकता है सिम टू की जो मेमोरी है वो खाली हो और वहाँ पर इस नंबर को अगर आप सेव करने के लिए जाएंगे तो वो ईजिली सेव हो जाएगा। नहीं तो दोस्तों आप यहाँ से किसी भी जीमेल आईडी को सिलेक्ट कर लेना और उसके बाद दोस्तों इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। यहाँ पर आप उस बंदे का नाम, सरनेम, कंपनी, फ़ोन, ईमेल, कुछ इस तरह से ढेर सारी जानकारी ऐड कर सकते हैं। उसका फोटो भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं और इसको सेव करेंगे तो ईजिली ये सेव हो भी जाएगा। तो दोस्तों इसका रीज़न क्या होता है, जो आपकी सिम होती है उसके अंदर स्टोरेज स्पेस काफ़ी कम होता है, लेकिन जो आपकी ईमेल आईडी है वहाँ पर हमें स्टोरेज स्पेस काफ़ी ढेर सारा मिल जाता है, जिसकी वजह से हम यहाँ पर कोई इमोजी वगैरह भी लगा सकते हैं। उसका सरनेम, कंपनी, ईमेल, उसका कंप्लीट एड्रेस हम यहाँ पर सेव कर सकते हैं। इस तरह से आप किसी भी बंदे का कॉन्टैक्ट नंबर सेव कर सकते हैं। या फिर दोस्तों अगर आप इसी सिम के अंदर किसी का कॉन्टैक्ट नंबर सेव करना चाहते हैं तो गाइज आपको यहाँ पर कोई इमोजी वगैरह यूज नहीं करनी है और दोस्तों जो उसका सरनेम है या सिटी है उसको आप शॉर्ट में लिख सकते हैं। गाइज इस तरह से अगर आप किसी का भी कॉन्टैक्ट नंबर सेव करने के लिए जाएंगे तो वो ईजिली हो जाएगा। तो गाइज अगर उसके बाद भी अगर यहाँ से आप जीमेल आईडी एंटर कर रहे हो या फिर दोस्तों आप सिम टू के अंदर कॉन्टैक्ट को सेव करने की कोशिश करते हैं, या फिर दोस्तों अगर आपने यहाँ पर इमोजी वगैरह कुछ भी नहीं डाल रखा है उसके बाद भी आपको ये प्रॉब्लम फेस हो रही है, तब गाइज आपको इस केस के अंदर बिल्कुल ही बैक आना है। अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है, ऊपर अबाउट फ़ोन वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पर देखना है कोई अपडेट तो नहीं आई हुई। अगर यहाँ से आपको कोई अपडेट देखने को मिलती है तो गाइज आप अपने फ़ोन को यहाँ से अपडेट कर लेना। अपडेट कर लेने के बाद दोस्तों जो आपकी प्रॉब्लम है इसका सोल्यूशन हो जाता है। अगर दोस्तों फिर भी ये problem same as it is बनी हुई है तब गाइज आपको एक बार अपने कॉन्टैक्ट नंबर को सेव कर लेना और उसके बाद अपने फ़ोन को एक बार रीसेट करना होगा, जिसके बाद हंड्रेड एंड वन परसेंट जो आपकी प्रॉब्लम है इसका सोल्यूशन हो जाएगा। तो आज वाली इस वीडियो के अंदर मेरे को आपको जस्ट इतना ही बताना था। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को लाइक करना। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।